आगे यान से गुचेंग मिलने के लिए आता है तो यान गुचेंग से पूछते क्या तुम्हें पता चला किसने मुझ पे हमला करवाया था? तो गुचेंग यान से कहता है उसने आपकी गाड़ी को देखा और वो सारे बदमाश थे, वो सारे सामान लूटने के लिए आए थे। तो यान कहती क्या इसके बारे में कुछ ही पता नहीं चला? तो गुचेंग यान से कहता है इसके बारे में पुलिस से पता लगा रही, वो लोग लुटेरे थे, वो लोग आपका सामान लूटने के लिए आए। तो यान कहते है इसके बारे में तुम पता लगाना और ये सारी बातें कहके वो वहाँ से जा ही रहा होता है। फिर वो यान से कहता है मुझे आपसे कुछ कहना है कि आप उन्हीं के साथ रहने वाली है, आपको कहीं और रहना चाहिए, मैं आपके लिए एक अच्छा सा घर ढूंढ देता हूँ। आपको ये थोड़ा अजीब नहीं लग रहा है? जब आपके हस्बैंड की मौत हुई थी तब तो वो वापस नहीं आए, जब आप कंपनी संभालने लायक हो गई तो वो वापस आ गए, ये थोड़ा अजीब नहीं है, इसके बारे में आपको सोचना चाहिए। यान के वो बिल्कुल अपने भाई की तरह, पर वो एक नेक इंसान, उसने कंपनी को बहुत ही अच्छे से संभाल लेगा, मुझे उस पर भरोसा।
तो गुचेंग कहता उसने आपकी जान बचाई इसलिए आपको लगता है वो अच्छा है, पर आपको उसके साथ नहीं रहना चाहिए, आपको थोड़ा समझना चाहिए। यान कहती है तुम्हारा आज बिहेव थोड़ा सा अजीब तो नहीं है, तुम सच में गुचेंग ही हो ना? गुचेंग कहता है मुझे आपकी चिंता हो रही इसलिए मैं आपको सारी बात
आपसे कह रहा हूँ, आपकी भलाई के लिए आपको उसके साथ नहीं रहना चाहिए। तो यान कहती है तुम मेरी टेंशन मत लो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो गुचेंग कहता है जैसी आपकी मर्जी, लेकिन मुझे आपके लिए चिंता हो रही है। यान कहती तुम ये सारी बातों को भूल जाओ और अपना ध्यान रखना, मैं चलती हूँ। और वो बुके लेके वहाँ से चली जाती है और गुंगचेंग देखता ही रह जाता है। एक्चुअली गुंगचेंग यान से प्यार करता है पर ये बात उसे नहीं बता पाता है। आगे यान जैंग के रूम में आती है पर वो वहाँ पे नहीं रहता है, तो इसे देख कर वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और सीधा वो वॉशरूम घुस जाती है। तो वहाँ देखती है वो तो ड्रेस चेंज कर रहा था। यान कहती है तुम प्लीज नहाना मत क्योंकि तुम्हारे घाव अभी ताजा है। आगे यान कहती है तुम बाहर आओ, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। तो जैंग कहता है ठीक है मैं आता हूँ बाहर। आगे यान वो डॉक्यूमेंट उसे देती है और कहती है ये लो पढ़ो, यही सब कुछ जैन ने लिखा था और उसने कहा था कि अगर कुछ भी लेजर कंपनी में होता है उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, लेकिन मुझे नहीं पता था कि इससे ये सब कुछ हो जाएगा। तो जैंग कहता है क्या तुम्हें अभी भी उस पर भरोसा है गुचेंग को, क्या तुम उससे शादी करना चाहती हो? यान कहती है तुम मजाक करना बंद करो, मेरी ऐसी कोई इच्छा नहीं, समझी तुम, और तुम वैसे भी जय थोड़ी हो, तुम तो उसके भाई हो ना, पर मुझे ये जानना है कि जय की मौत कैसे हुई थी और मेरे मॉम डैड के साथ क्या हुआ था। तो जैंग कहता है क्या मैं तुम्हारी हेल्प करूं? तो ये कहती नहीं, मैं खुद ही सारे मामलों को संभाल लूंगी। आगे जैंग को यान की काफी चिंता होती इसलिए वो अपनी कलीग को कॉल करता और कहता है कि तुम्हें उसका पूरा ध्यान रखना होगा। तो वो कहती है मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ, फिर भी तुम उसके साथ तो हो ही ना। तो जैंग कहता है अभी मैं उसके साथ नहीं क्योंकि मैं हॉस्पिटल हूँ, तब तक तुम उसका ध्यान रखना। तो वो कहती है ठीक है। आगे जैंग बात कर ही रहा था तो वहाँ पे यान आ जाती है, इसलिए वो काम पे ध्यान देने लगता है। उसे दिखाता है कि वो काम कर रहा है। यान कहती है ये झूठी स्माइल देना बंद करो, इससे तुम थक जाओगे। तो जैंग को लगता है कि ये टीच करने की कोशिश कर रही है और मेरा टेस्ट ले रही है कि पता करने की कि मैं जे तो नहीं। तो वह कहता है ऐसी कोई बात नहीं, और वो सो जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग यान आती है और कहती अब तो तुम्हारी तबीयत ठीक हो चुकी है, तुम ये ड्रेस लो और इसे पहन के बाहर हो। उस ड्रेस को देख के जैंग को थोड़ा अजीब लगता है। तो वो कहती है पर ये तुम्हारे लिए बिल्कुल परफेक्ट है, तुम इसमें काफ़ी अच्छे लगोगे, तुम इसे पहन के बाहर आ जाओ।
क्योंकि मुझे तुम्हें कहीं लेके जाना है। तो जैंग कहता है कहाँ पे ये तो बताओ। तो वो कहती पहले रेडी तो हो जाओ। तो जैंग तैयार होने के लिए चला जाता और उस शर्ट को लेके, वो शर्ट देख के उसे थोड़ा अजीब लगता है पर वो कुछ भी नहीं कहता और वो शर्ट पहन के जैसे ही बाहर आता यान तो उसे देखते ही रह जाती क्योंकि वो बिल्कुल उसके हस्बैंड की तरह दिख रहा होता है। उसके करीब जाती और कहती तुम काफ़ी अच्छे लग रहे हो। तो जैंग कहता है कि मैं तुम्हारा हस्बैंड नहीं हूँ, समझी तुम, मैं जैंग हूँ, ये बात तुम्हें समझ जानी चाहिए, अगर नहीं विश्वास होता है तो तुम डीएनए टेस्ट करवा सकती हो। यान कहती मैंने वो भी करवा लिया, उसकी रिपोर्ट भी आ चुकी है, मुझे पता चल चुका है कि तुम वो नहीं हो। एक्चुअली यान को सारी बातें पता चल जाती है कि जय ही जैंग है और जैंग ही जय है, दोनों ने मिलकर सारा कारनामा किया, पर यह बात उससे क्यों छुपाया जा रहा है कि वो उसका हस्बैंड है, इसके लिए वो वेट करने की कोशिश करती और कहती ठीक है मैं तुम्हें तो अभी कुछ भी नहीं बताऊंगी, लेकिन मुझे सारी बातें पता है कि तुम ही जय हो। इधर जय भी अपने तरीके अपनाता है कि कुछ भी पता ना चले यान को, पर यान को सारी बातें पता चल जाती और ये बात उसे मालूम नहीं रहती है। पर यान बहुत खुश होती है कि उसका हस्बैंड जिंदा है, पर यह बात वो नहीं बताना चाहता कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, इसलिए वो भी कुछ भी नहीं कहती। आगे यान उसे अपने घर लेके जाती और वो जैंग को देखती रह जाती क्योंकि वो सोया हुआ रहता है। तो यान सोचने लगती आखिरकार जय के साथ क्या हुआ होगा जो चार साल तक ये मेरे सामने नहीं है और इसने मुझे कुछ भी नहीं बताया, मैं इससे तो बुलवा के रहूंगी पर मैं इसे टेंशन देना नहीं चाहती हूँ। कि तभी अचानक तभी जैंग की नींद खुल जाती है। तो जैंग कहता है तुम मुझे यहाँ पे लेके क्यों आए हो ये बता। यान कहती ये तुम्हारा घर है, तुम्हें यहाँ पे आराम करना चाहिए। तो वो कहता है मुझे यहाँ नहीं रहना है, मुझे पता है मेरी माँ और मेरी बहन मुझसे ढेर सारे सवाल करेगी, मैं उनके सवालों का जवाब देना नहीं चाहता, इसलिए तुम मिलने के लिए आई हो, तुम ही जाके मिलो, मुझे नहीं मिलना है। तो यान कहती ठीक है तुम गाड़ी में वेट करो, मैं आती हूँ कुछ देर में। आगे चिनचिन अपना वीडियो शूट कर रही होती तब उधर से उसकी भाभी आती और चिनचिन को बताती मैं तुम्हारे लिए एक सरप्राइज लेके आई हूँ जो कि गाड़ी में, वो तुम्हारा भाई फिर से वापस आ चुका है, तुम उससे मिल सकती हो। तो ये बात सुनकर चिनचिन तो काफ़ी घबरा जाती और कहती भाभी आप क्या कह रही हैं, आपको पछतावा नहीं होता कि आपने उनके साथ कितना गलत किया? तो वह कहती मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, समझी तुम, अगर तुम्हें अपने भाई से मिलना है तुम जाके मिल सकती हो, क्योंकि जैंग के अंदर अभी तुम्हारे भाई की आत्मा घुस चुकी, वो दोनों तो ट्विंस भाई थे, ये बात तो तुम्हें पता है ना। चिनचिन वहां से चली जाती है। आगे यान के सासू माँ कहती तुम ठीक हो ना? तो वो कहती हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ और जैंग भी ठीक है, उसे डिस्चार्ज मिल चुका है, मैं उसे घर लेके जा रही हूँ। तो वो कहती है उसे तो यहाँ रहना चाहिए, मैं यही सोच रही थी। तो यान कहती मैंने भी कहा कि उसे यहाँ रहने के लिए और इसके सब पीछे कौन है इसके बारे में पता लगा रही हूँ। और ये बात वो अपनी सासू माँ से कह देती है। कहीं ना कहीं लगता है इसकी सासू माँ का ही हाथ है इसे मरवाने में और इसके साथ गुचेंग मिला हुआ, ये सब कुछ वो यान जानबूझ के करती ताकि गुचेंग को पता चल जाए और उसके साथ वो आगे क्या होने वाला है इसके बारे में यान को ही मालूम हो जाए। और यान कहती है मम अपना ध्यान रखिएगा, मैं जा रही हूँ। आगे चिनचिन गाड़ी के पास जाती है और अपने भाई को देखती है और कहती है कि भाई आपको किसी आत्मा ने घेर लिया है, इसलिए मैं आपको झाड़ फूक कर रही। और वो कहती है ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय भिक्षाय दियो नमः, प्लीज प्लीज हट जा, जो भी भूत मेरे भाई पे लगी हुई है। ये सब कुछ देखकर वो तो पगला ही जाता और कहता तुम क्या पागल हो चुकी हो, जाके तुम्हें पढ़ाई करना चाहिए, तुम ये क्या कर रही हो बाहर में, तुम्हें दिमाग दिमाग नहीं है, जाके पढ़ो चुपचाप। और अपनी बहन को डांट डपट के वहाँ से वो जाने को कहता है। तो चिनचिन गुस्सा करके वहाँ से चली जाती है और कहती भाई मैं तो आपकी भलाई ही कर रही थी, मुझे लगा कि आपके अंदर
जय भाई का भूत घुस चुका है, इसलिए मैं उसे बाहर निकाल रही थी और मेरे झाड़ फूक से शायद उनकी आत्मा आपके अंदर से बाहर निकल जाए। तो वो कहता है जाके पढ़ाई पे ध्यान दो, इन सारे मामलों से दूर रहो, समझे तुम, तुम्हें सिर्फ पढ़ना चाहिए। तो चिनचिन कहती है अच्छा भाई आप भी मुझे डांटिएगा। तो वो कहता है नहीं डांट नहीं रहा हूँ, बस मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, जाके तुम पढ़ो। और उसे वहाँ से वो जाने को कहता है। तो चिनचिन कहती है मुझे पता करना है जय भाई को किसने मारा है। तो वो कहता है इसकी जिम्मेदारी तुम मुझ पर छोड़ दो, तुम जाके आराम से पढ़ाई लिखाई करो, नहीं तो मैं तुम्हें पनिश करूंगा। तो चिनचिन डर जाती और कहती ठीक है भाई मैं जाती, और वहाँ से वो चली जाती है। आगे यान और जैंग दोनों ही जाने लगते हैं साथ में। तो यान कहती है क्या तुमने उससे जैसे बात करवाई, वो अपने भाई से बात करने के लिए आई थी। तो जैंग कहता है ये सब कुछ तुम्हारा रायता फैलाया हुआ था है ना। तो यान कहती ऐसी कोई बात नहीं। आगे यान कहती तुम मुझे घर पे ड्रॉप कर दो, उसके बाद मुझे कहीं जाना है, उसके बाद तुम जाके आराम करना। तो जैंग कहता है तुम कहाँ जाने वाली ये तो बताओ। तो यान कहती है मैं तुम्हें क्यों बताऊँ मैं कहीं जाने वाली हूँ, आज मैं डेट पे जाने वाली हूँ। ये बात वो जानबूझ के उसे कहती है ताकि उसे जलन होने लगे। तो जैंग कहता है जैसे तुम्हारी मर्जी, पर वो उसे नहीं बताता कि वही उसका हस्बैंड जय है। तो यान उसे जानबूझ के टीच करने की कोशिश करती है। आगे जैंग भी उसके साथ आ जाता है यान के साथ, जहाँ पे यान जाती थी। यान कहती तुम मेरा कोट को उतार दो और तुम मेरा वेट करना, मैं अंदर जा रही हूँ। तो जैंग कहता तुम्हें ठंड नहीं लग रही, तुम्हें ये जैकेट पहने रहना चाहिए। यान कहती है मैं ये पहन के अंदर नहीं जा सकती, इससे मैं ऑल फैशन की लगूंगी, इस वजह से भी मुझे अभी ठंड नहीं लग रही, इसलिए मैं इसी तरह जाऊंगी। तो वो जैंग की एक बात नहीं सुनती और वहाँ से वो बिना जैकेट के ही जाने लगती है। तो जैंग भी पूरी तैयारी करके आता और अपना सूट बूट निकालता और पहन के उसके साथ जाने लगता और कहता है ये लो तुम फिर से जैकेट पहन लो, बिना जैकेट के तुम अंदर नहीं जा सकती। यान कहती मैं तुम्हें कितनी बार समझाऊं कि मैं डेट पे आई और मुझे ठंड नहीं लग रही, इसलिए तुम इस जैकेट को खुद ही रखो। और वो जैकेट उसके हाथ में देके वो वहाँ से चली जाती है और जाने से पहले कहती तुम मेरे लिए प्रार्थना करना कि मेरी ये डेट बहुत ही अच्छे से सफल हो जाए। और वो जानबूझ के।
यांग को जलाने वाली बातें करती, उसे बुरा भी लगता है, पर वहाँ से वो चली जाती गुचेंग के पास। तो गुचेंग कहता आज तुम बहुत ही सुंदर लग रही। आगे गुचेंग उसे कहता है चलो अंदर मैं तुम्हें एक तस्वीर दिखाता हूँ कि तभी वहाँ पे जेंग भी आ जाता और कहता है यान ने इसके लिए इतनी अच्छी ड्रेस पहन के यहाँ पे आई, इसके साथ वो डेटिंग करना चाहती है, मुझे तो पता ही नहीं था। आगे वो लोग उस तस्वीर के बारे में बात करने लगते हैं। तो यान को अपने हस्बैंड की बातें याद आती क्योंकि उसके हस्बैंड ने भी वही सारी बातें तस्वीर के बारे में बताया जाता है। तो यान उसे सारी बातें बताती। तो ये सारी बातें सुनकर गुचेंग को थोड़ा सा बुरा भी लगता है, उसे पूरी स्टोरी पता है इस तस्वीर के बारे में, वो तो इसे कुछ बता भी नहीं सकती क्योंकि यान अपने हस्बैंड से काफ़ी प्यार करती थी। उसके हस्बैंड ने उसे काफ़ी अच्छे से समझाया था उस तस्वीर के बारे में। ये सब कुछ जानने के बाद वो काफ़ी खुश भी रहती है। आगे वो अपने हस्बैंड को याद करने लगती है। गुचेंग कहता है क्या हुआ, तुम ठीक हो ना? यान कहती है हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और वो स्माइल करके उससे बात करती है। आगे गुचेंग उसे अपनी जैकेट देता और कहता है कि मैं तुम्हारे साथ नॉर्मली बात करना चाहता हूँ, तुम मेरे साथ चलो। उसके साथ वो जाने लगता है कि तभी यान को याद आती उस दिन के बाद, उसे लगता है कि गुचेंग को ही पता है कि उसके साथ उस दिन क्या हुआ था और उसके हस्बैंड के साथ क्या हुआ था, यही मुझे बता सकता है। इसलिए वो भी जानबूझ के उसके करीब जाने की कोशिश करती ताकि उसे अच्छा लगे, क्योंकि यान को लगता है गुचेंग को पता है कि उस दिन उसके साथ क्या हुआ था। आगे जैन यान का पीछा ही नहीं छोड़ता और यान को कहता मैंने जैकेट दिया तो उस जैकेट को नहीं ली और इस जैकेट को पहन ली। तो यान कहती है मुझे अब ठंड लग रही थी इसलिए मैंने पहन लिया, इससे तुम्हें क्या। तो जैंग कहता है तुम बिना मेरे सवालों के जवाब दे यहाँ से नहीं जा सकती। और जैंग उसके करीब जाने की कोशिश करता है। यान कहती है तुम मेरे इतने करीब नहीं आ सकते इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ, मैंने कहा ना तुम्हें यहाँ से जाने को। और ये बात कि वो वहाँ से चली जाती है। आगे यान गुनचैंग के करीब जाने की कोशिश करती है और उससे कुछ क्वेश्चन पूछती है और कहती है क्या तुम्हें पता है चार साल पहले क्या हुआ था, मेरे हस्बैंड की मौत के बारे में तुम्हें कुछ भी पता है, तुम मुझे बता सकते हो। तो गुचेंग कहता है मुझे उतनी तो कुछ भी पता नहीं, बस मैं तुम्हें उस दिन बुलाना चाहता था। आगे गुचेंग अपने दिल की सारी बातें यान से कह देता है और कहता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और मैं तुमसे प्यार करता हूँ, क्या तुम मेरे प्यार को एक्सेप्ट कर सकती हो। पर यान उसे रिजेक्ट कर देती है और कहती है कि मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं अपने हस्बैंड से काफ़ी प्यार करती थी और अभी मैं मूव ऑन भी नहीं कर सकती हूँ। तो गुचेंग कहता है कोई बात नहीं, फिर भी मैं कोशिश करूँगा क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तो यान कहती है क्या तुम मुझे बता सकते हो कि उस दिन क्या हुआ था, तुम मुझे बुला रहे थे जब मेरे हस्बैंड की मौत हुई थी। तो गुचेंग कहता है मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं बता सकता क्योंकि अगर मैं तुम्हें बताऊंगा तो तुम्हें बुरा भी लग सकता है, मुझे माफ़ कर दो, I am sorry. यान कहती कोई बात नहीं, जब मन हो तुम मुझे ज़रूर बता देना। गुचेंग कहता है मैं कोशिश करूंगा पर मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं बता सकता। और ये सब कुछ जैंग देख रहा होता है इन दोनों की नज़दीकियाँ को, इन दोनों की नज़दीकियाँ को देख उसे काफ़ी जलन हो रही होती है। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि यान इस पर भरोसा कैसे कर सकती, क्योंकि इसे साफ साफ जै ने कहा था कि इस पर भरोसा करने लायक नहीं क्योंकि ये एक नंबर का धोखेबाज है। पर यान उससे इसे बातें कर रही होती है क्योंकि यान को जानना होता है कि उसके हस्बैंड के साथ क्या हुआ था, उसकी मौत कैसे हुई, आखिरकार क्या हुआ था। पर गुचेंग यान को कुछ भी नहीं बताता और कहता है मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं बता सकता। तो यान दुखी हो जाती क्योंकि उसे कुछ भी पता नहीं चलता है कि उसके साथ क्या हो रहा था और उसके हस्बैंड के साथ क्या हुआ था। और गुचेंग ये भी कहता है कि मैं डर रहा, अगर तुम्हें सारी सच्चाई पता चल जाएगी तो तुम हर्ट हो जाओगी, इसलिए मैं तुम्हें सच्चाई बताना नहीं चाहता हूँ और मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं बता सकता हूँ। तियान कहती तुम मुझे क्यों नहीं बता सकते, इसका जवाब तो दो। तो गुचेंग उसके सामने सैड हो जाता और कहता है मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं बता सकता, मेरी बात पे बिलीव करो। तियान कहती ठीक है, मुझे तुम पे पूरा भरोसा है, जब मन करे तुम्हारा तुम मुझे बता देना। आगे गुचेंग यान को उसके कार तक छोड़ने के लिए जाता है। यान उसे उसका जैकेट वापस कर देती है और कहती है कि मेरा ड्राइवर यहीं पे है, मैं उसके साथ चली जाऊंगी, तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो गुचेंग कहता है ठीक है तुम चली जाना, और यान अपने कार के पास चली जाती है। आगे जैंग को काफी गुस्सा उठता है और वो यान से कहता है तुम्हारा माइंड क्या खराब हो चुका है, तुम उसके पास चली गई थी, तुम्हें जरा सा डर नहीं लग रहा था, वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता था, तुम्हें उसे भरोसा नहीं करना चाहिए। यान कहती तुम मेरी टेंशन मत लो, मुझे पूरा भरोसा है वो मेरे साथ कुछ भी ऐसा वैसा नहीं करेगा। तो जैंग कहता है तुम्हारे हस्बैंड ने भी तुम्हें सारी बातें समझाई थी, फिर भी तुम समझने का नाम नहीं ली। यान कहती अब तुम्हें चलना चाहिए, मैं गाड़ी के अंदर आ चुकी हूँ। वो गुचेंग बुरा इंसान नहीं है और मेरे साथ वो कभी भी गलत नहीं करेगा क्योंकि वो मेरा दोस्त। पर तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों हो रही ये तो बताओ। पर तो जैंग कहता है ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी, अब घर चलो। उसे वो घर लेके आ जाता है। तो यान उसे के बारे में सोचती है और कहती है तुम्हें क्या लगता है, तुम खुद ही बताओ कि तुम जय और मेरे हस्बैंड हो, तुम अपने मुँह से सारी बातें कबूल करोगे, तुम देख लेना। ये सारी बातें वो अपने मन में ही कहती है। आगे गुचेंग वहाँ से जा रहा होता तभी चिनचिन वहाँ पे आ जाती है और कहती है तुम किसी और लड़की के साथ थे है ना? तो गुचेंग कहता है और कोई नहीं तुम्हारी भाभी थी। तो ये बात सुनकर उसे काफ़ी गुस्सा उठ जाता और कहती है आपको उसके साथ नहीं घूमना चाहिए, वो अच्छी नहीं है। गुचेंग कहता है तुम्हें उसके बारे में इस तरह बातें नहीं करनी चाहिए, वो तुम्हारी भाभी है और अच्छी भी है, तुम्हें मेरी बातों बिलीव करना चाहिए। तो चिनचिन कहती मुझे आपके साथ रहना, मैं आपके घर जा सकती हूँ। तो गुचेंग उसे मना लेता है और चिनचिन उसके साथ उसके घर चली जाती है।
इधर
इधर यान रेडी होके बाहर आती तभी वो देखती है कि जैंग ने ढेर सारी लड़कियों को बुला के ड्रिंक कर रहा है उसके साथ जानबूझ के यान को जलाने के लिए जैंग ये सब कुछ करने लगता है। तो यान भी इसमें इसका सपोर्ट करती है और कहती है कोई बात नहीं, तुम लोग ड्रिंक कर सकती, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। और वो लोग ड्रिंक करने लगती। तभी चैंग के मोबाइल पे एक मैसेज आता है, उसे पता चलता है कि यान के मोबाइल बग लगा हुआ है, उसके मोबाइल से जो भी बातें होगी सारी बातें कोई और सुनेगा।
एक
तो ये सारी बातें जैंग उसे समझाने की कोशिश करता है और वहाँ से वो सारी लड़कियों को कहता है तुम लोग आज चली जाओ, तुम लोग फिर बाद में आना। तो वो सारी लड़की वहाँ से चली जाती है। तो यान भी वहाँ से जाने लगते जैंग कहता है शांत हो जा, उसे चुप कराता और कहता है ये मोबाइल पे मैसेज देखो, उसके बाद कुछ कहना, समझी तुम। उसे वो मैसेज देखा जिसमें कि लिखा हुआ रहता है कि उसके मोबाइल में गुचेंग ने बग लगाया और सारी बातें वो सुनेगा, जो भी वो बातें करेंगी। तो उसे कहता है प्रिटेंड करो कि तुम्हें कुछ पता ही नहीं है। और ये दोनों आपस में बात करने लगते हैं। जैंग कहता है क्या तुम्हें गुचेंग पे पूरा भरोसा है कि वो एक अच्छा इंसान है, तुम्हें नहीं पता कि उसकी ख्वाहिशें क्या है? तियान कहती ऐसी कोई बात नहीं, हम लोग कॉलेज फ्रेंड है, वो मेरा अच्छा दोस्त है, इसलिए मुझे उससे पूरा भरोसा, मेरे साथ वो कुछ भी गलत नहीं कर सकता है। तो जैंग कहता है तुम्हें सच में लगता है जो इंसान हंसता रहता है उसके पीठ पीछे वो कुछ भी कर सकता है, समझी तुम, तुम्हें उससे सावधान रहना चाहिए। लीजर के बारे में तुम्हें पता है, कहीं उसी ने तो सील नहीं किया कि तुम्हें आज तक वो लेजर नहीं मिला, इसलिए तुम उसे बिलीव करती। और ये सारी बातें इधर गुचेंग सुन रहा होता है और ये सारी बातें उसे मालूम हो रही होती है कि वो लोग आपस में क्या बातें कर रहे हैं। आगे जैंग भी कहता है तुम्हारे रूम में किसी ने जहर डाल दिया जिस वजह से तुम मर भी सकती थी, तुम्हें पता ये सब कुछ किसने किया होगा। ये सारी बातें हो ही रही होती वहाँ पे चिनचिन आ जाती जिस वजह से गुचेंग वहाँ की सारी बातें और नहीं सुन पाता है और वो लोग अपने मोबाइल को पानी में डाल देती। आगे चिनचिन गुचेंग से कहती है क्या अब मुझसे कुछ छिपा रहे, आपके लाइफ में कोई लड़की आ गई है? तो वो कहता है हाँ मैं किसी को पसंद करता, उसे मैं खूब चाहता हूँ। चिनचिन कहती आपके पास तो इतना टाइम भी नहीं, फिर आपने किस लड़की को पसंद कर लिया ये तो बताइए। गुचेंग कहता है मैं तुम्हें बाद में बता दूँ, वैसे भी तुम अब बच्ची नहीं रही, इसलिए तुम्हें यहाँ पे बार बार नहीं आना चाहिए। चिनचिन कहती है मैं अभी बच्ची ही हूँ और मैं भगवान से प्रार्थना करूँगी मैं काफ़ी सुंदर हो जाऊँ और मैं आपकी कैपेबल हो जाऊँ। तो गुचेंग ये सारी बातें सुनकर स्माइल करने लगता है और कहता है तुम तो बच्ची ही रहोगी, तुम्हें पता है ना मेरे सामने तुम मेरी छोटी सी बहन ही रहोगी। आगे जंग यान से कहता है तुमने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है, तुम्हें अब विश्वास हुआ नहीं गुचेंग विश्वास के लायक नहीं है, वो कुछ ना कुछ जरूर छुपा रहा है, पर यह बात वो तुम्हें नहीं बता रहा, इसलिए तुम्हें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए, मेरी बात पे भरोसा करो। तियान कहती है मुझे पता है, पर मैं इसके बारे में पता लगा के रहूँगी आखिरकार मेरे साथ ये सब कुछ कौन कर रहा है। मैं ऐसा करती हूँ कि तुम मेरी मदद जरूर करो, क्योंकि तुम मेरे साथ बहुत ही रूड रहते हो, कभी भी अच्छे से बात नहीं करते, इसलिए मैं तुम्हारी हेल्प भी लेना नहीं चाहती। तो जैंग कहता है तुम मुझे भरोसा करो, मैं तुम्हारी पूरी हेल्प करूंगा, अब जाके तुम सो जाओ। तियान कहती मुझे नींद नहीं आती है और मुझे स्लीपिंग पिल्स लेके सोना पड़ता है, इसलिए मैं ठीक से सो भी नहीं पाती हूँ जब से मेरे हस्बैंड मेरे से दूर हो चुके हैं। और वो अपनी परेशानी जैंग को बताती है तो जैंग को काफ़ी बुरा लगता है यान की इन सारी तकलीफ के बारे में जानकर। आगे गुचंग मैडम से मिलने के लिए जाता है तो मैडम कहती है तुम मेरे बेटे की तरह हो, तुम्हें पता है ना मैंने तुम्हें अडॉप्ट किया था, पर मैं तुम पे सारा भागदौड़ दे चुकी हूँ, इसलिए तुम इसका अच्छे से ख्याल रखना। गुचंग कहता है मुझे पता है कि चिन चिन मेरी बहन की तरह, इसलिए मैं उसकी पूरी केयर करता हूँ और आपने भी तो मुझे काफ़ी प्यार दिया जिस वजह से मैं इस पोजीशन पर हूँ। तो मैडम कहती है मुझे पता है, इसलिए तुम इस बात का ध्यान रखना और अपना ध्यान रखना, ये बात वो कह देती है और बहुत ही वो अजीब टाइप से बिहेव करती है। तो गुचेंग कहते हैं ठीक है मैडम, मैं इसका पूरा ध्यान रखूंगा। और गुचेंग ये सारी बातें कहकर वहां से वो चला जाता है। आगे जंगयान के ऑफिस में आता और कहता है कि आपकी तबीयत ठीक है ना, आप सो नहीं पाई, मैं आपके लिए एक मेडिसिन लेके आया हूँ, क्या मैं इसे लगा दूँ? तियान कहती है हाँ लगा दो। और जंग उसके सर पे मालिश करने लगता है, उसे काफ़ी आराम मिलता है, उसे लगता है कि उसका हस्बैंड उसके साथ है और उसके सर पे मालिश कर रहा है। तभी वो एक सपने में चली जाती है और यान अपने हस्बैंड जय को कहती है प्लीज़ मुझे छोड़ के मत जाओ, मैं तुमसे काफ़ी प्यार करती हूँ, I miss you, मेरे साथ रहो और मेरे पास हो। तो जय कहता है तुम टेंशन क्यों लेती हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ और मैं तुमसे काफ़ी प्यार करता हूँ, तुम्हें पता है ना मैंने तुम्हें सारी बातें कही थी। तो ये सारी बातें सुनकर यान काफ़ी खुश हो जाती और वो आराम से सो जाती और यान बहुत ही अच्छे से सो जाती और जैंग उसे देखता रह जाता है। आगे जैंग कहता है आप अच्छे से सोई थी ना? यान कहती है मेरी नींद पूरी हो गई, थैंक यू सो मच, तुमने मेरी हेल्प की। और यान काफ़ी खुश रहती है और यान अपनी फीलिंग बताती है और कहती है मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो जंग ये सारी बातें सुनकर काफ़ी खुश हो जाता है कि यान को काफ़ी रिलैक्स फील महसूस कर रही है, उसे अच्छा लग रहा है, यही तो वो चाहता था। आगे गुचंग यान को मिलने के लिए बुलाता था, यान उसके पास जाती और गुचंग कहता है मैं आपको कुछ बताना चाहता था, इसलिए मैं इस कैंपस में आपको बुलाया, पुराने दिन हमें याद आ गए हैं ना। और उसे वो कुछ डॉक्यूमेंट देता है और कहता है यही डॉक्यूमेंट है जो कि मुझे जय देने वाला था और मैं आपको दे रहा हूँ और यही बात थी जो मैं आपसे छुपा रहा था, आप खुद इस डॉक्यूमेंट को पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आपको सारी सच्चाई पता चल जाएगी। तो यान उसे बताती और कहती है ये मेरे पेरेंट्स थे, इनके साथ बहुत ही बुरा हुआ, इसीलिए मैं ये सारे लेजर फाइल को खोलना चाहती हूँ कि मेरे डैड के साथ किसने ये सारी चीज़ किए थे। मैं सब कुछ जानना चाहती हूँ कि मेरे डैड को किसी ने कंपनी के गबन में फंसा दिया था और मेरी मम्मी ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसने सुसाइड कर लिया और उसके बाद जांच पड़ताल भी, पर फिर भी मेरे मॉम डैड इससे बेगुनाह साबित नहीं कर पाए, जिस वजह से उनकी हालत काफ़ी ख़राब हो गई और मेरे साथ मेरे पूरे परिवार की स्थिति गड़बड़ हो गई, जिस वजह से मेरे मॉम डैड अब इस दुनिया में नहीं है। इसलिए मैं, मैं जानना चाहती हूँ कि मेरी मॉम ने सुसाइड क्यों किया था और मेरे डैड के खिलाफ किसने साजिश की थी और मैं अपने पेरेंट्स को बेगुनाह साबित करना चाहती हूँ, इसलिए मैं ये सब कुछ कर रही हूँ और कंपनी में घुस के मैं काम कर रही हूँ। क्या तुम मेरी हेल्प करोगे ना? इन चार साल में क्या हुआ तो मुझे इसके बारे में सारी जानकारी चाहिए, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे ना? तो गुचेंग कहता हाँ मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा, क्योंकि तुम वो पहली लड़की जिससे मैं बहुत प्यार करता और तुम्हारे अलावा मैंने किसी से आज तक प्यार नहीं किया। ये सारी बातें सुनकर वो तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ चिनचिन कुछ देख लेती, जिसे देखकर वो पूरी तरह से डर जाती है।